हेलो फ्रेंड्स, आज हम आलू गोभी की ऐसी रेसिपी बनाएँगे जो बहुत ही जल्दी आसानी से बन जाती है और मिनटों में ये बनकर तैयार हो जाती है। इतनी टेस्टी होती है कि आप इसको ज़रूर बार बार बनाना चाहेंगे। एक प्याज इसके लिए हमने लिया है, एक टमाटर और तीन चार लहसुन की कलियाँ, अदरक का टुकड़ा और एक चम्मच तिल की डालकर हम इसको पीस लेंगे। फिर एक गोभी का फूल लिया है, इसको धोकर हम काट लेंगे और दो बड़े चम्मच सरसों का तेल की हम गरम करेंगे। इसमें थोड़ा आधा चम्मच ज़ीरा, चार काली मिर्च हैं और दो छोटी इलायची हैं, इनको हम डालकर इसमें तड़का लेंगे। फिर जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और मसाले को थोड़ा सा भुनने देंगे। भुनने के बाद इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे, थोड़ा पानी भी डाल देंगे और इसमें हम सूखे मसाले ऐड कर रहे हैं। एक चम्मच नमक की हम डालेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर की हम डाल देंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर की हम डालेंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर की हम इसमें डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा या बढ़ा सकते हैं। और एक चम्मच हम कश्मीरी मिर्च की डालेंगे, इससे गोभी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और मसाले को हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। ध्यान रहे मसाला बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो उसमें फिर गोभी में अच्छा नहीं लगेगा। और इसको भूनने के बाद फिर हमने थोड़ा सा आधा कप पानी का मैं ऐड करूँगी, क्योंकि मुझे गोभी थोड़ी पानी वाली चाहिए। और फिर मैंने जो गोभी और आलू काटे थे इसको हम काट कर इसमें डाल देंगे और इसमें हम दो सीटी लगाएँगे। और दो सीटी लगाने के बाद इसकी भाप खुद ही हम रिलीज़ होने देंगे और फिर हम इसको खोलकर चेक कर लेंगे कि हमारे आलू गल गए हैं या नहीं। अगर इसमें पानी आपको ज़्यादा लग रहा है तो इसका पानी थोड़ा गैस चलाकर सुखा ले। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए कितनी टेस्टी हमारी गोभी बनकर तैयार हुई है और इसको किसी भी रोटी, नान, चावल के साथ आप खा सकते हैं। और एक बार फ्रेंड्स, इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। रेसिपी देखने के लिए आप सबका शुक्रिया और कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपकी ये गोभी कैसी बनी है। शुक्रिया।